नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि जितना आप मन को गंदगी और कामवासना से बचाना चाते हो, उतना ही ज़्यादा आपके सामने अश्लिलता भरी चीज़े आ जाती हैं, उधारन के लिए आपने कोई टीवी खोला और एक दम से कोई अश्लिल ग्यापन सामने आ गया और मन में गंदे विचार आने लगे, ठीक ऐसा ही होता है उन लोगों के साथ जो सिर्फ नो फैप करके अपने धातों को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब आप ब्रह्मचेरे को अपना होगे, तब आप कामवासना से भागने तक की इच्छा क छोड़ दोगे, एक तो वो लोग होंगे जिनको अश्लिल चीज़े देखना पसंद है, दूसरे वो जो सिर्फ इससे भागने की कोशिश करते हैं, और तीसरे वो जो ना ही भागते हैं और ना ही पसंद करते हैं, एक सच्चा योगी और ब्रह्मचारी वही है जो पसंद ना पसंद से उपर उठे, और देखो ठीक ऐसी ही अवस्ता चाये होती है ध्यान के लिए, आपको जानकर हैरानी होगी, पश्रिम के लोग हमारे देश में आया करते थे मेडिटेशन सीखने के लिए, क्योंकि उनके वहां कामवासन से उपर उठेने की जानकारी किसी के पास नह खरण है कि अभी भी वहां के लोग नोफैप में ही रुके हुए हैं, और जब तक ब्रह्मचेरे नहीं आता, कामवासन से उपर नहीं उठा जा सकता, आपने से बहुत सारे लोगों ने पूछा था, क्या एक साल ब्रह्मचेरे और एक साल नोफैप के फाइदे बराबर या नहीं, तो उनको हम बता दें, जमीन आसमान का अंतर है फाइदों में, क्योंकि जब हमने ब्रह्मचेरे पालन कर दें और नोफैप वालों के उपर स्टाडी किया, और जो नतीजा आया सामने, उसे ध्यान से सुनिएगा, एक विदेशी बंदे ने 365 दिन तक बस अपने उर्जा को बचाया, और उसके स्टरी को देखने का नजरिया पहले जैसा ही था, लेकिन एक साल ब्रह्मचेरे वाला इंसान पराय स्टरी को बहन या मा समान मानने लगा, नोफैप वाला अभी भी बुरी संगती में जीता है, उल्टी सीधी जगाहों पर जाता है, ऐसा समझ लीजिये कभी भी वो बिखर जाएगा, लेकिन एक साल ब्रह्मचेरे के बाद एक इंसान सिर्फ अपने को ही नहीं, बलकि दूसरे को भी समाल सकता है, नोफैप करते हुए मन ही उसका मालिक है, और वो गुलाम, लेकिन ब्रह्मचेरे में आपका मेडिटेशन इतना गहरा हो कि मोबाइल कहीं पर गलती से भी आपको अश्लिल चीज दिख जाए, तो भागना मत, बलकि अपने मन को सच्चाई दिखा देना, कि मुझे आकरशित करने वाले का शरीर हड़ी मान्स का बना हुआ है, मल मुत्र भरा है इसमें, हजारों सालों में कितने आये आकरशन करने व कुरीर के माया जाल में फसने से पहले, ये बाते अपने मन में कहना, और अगर याद ना रहे, तो ये वीडियो दोबारा से देख लेना, अगर आप इस चैलेंज के लिए तयार हैं, तो कमेंट करें, अगर आपने ठीक ऐसा ही किया, तो साथ दिन बाद आपके जीवन में ए करच करने से भी आपको मिल जाएगा, हमारे साथ जुड़िये पूर असाल ब्रह मचरे का पालन करेंगे,